क्या हाल चाल है दोस्तों स्वागत आपका तवु गर्मा आर्च में एक्छलि ऐसा है ना टैप वाले वीडियो में बहुत ज्यादा डिमान था भाई न्यू न्यू टैप दिखाते जाओ तो मैंने यहां पे न्यू टैप परचेजी कर लिया है यह आई-पैड ए-ए-m2 आहां कोसिस कर रहा हूं छोटा यूट्यूबर हूं भाई आपको सब्सक्राइब पर होगे तभी तो कुछ होगा ना तो आज हमारे पास यहां पे कंपारिशन है आई-पैड ए-ए-m2 वर्सेस सैंसंग S9 FE Plus मतलब कौन सा टैब्लेट आपको परचेज करना चाहिए आई-पैड ए आई-पैड ए-m2 मतलब प्यार हो जाएगा तो इतना प्यारा लगता है ना आप कर सकते हो बहुत ज्यादा सेक्सी है और साथ में सैंसंग S9 FE Plus भी बहुत ज्यादा सेक्सी है ऐसा नहीं है कि इसके सेक्सिनेस में कुछ कमी है आपको सैंसंग S9 FE Plus एकम थिन सा मिलेगा अब ग्रीकेस आहिं का हुग तुए लिए और ग्रीम तो अख řोसे चलमा और आप दोर का पर आपक दोर करा एक डएप घडर लहार्मने और और कंद करते हैं इसका प्राइस 20,000, 20,000, प्लस 20,000, अब आप समझ जो कितना प्राइस का है, इसार आपको में जाता है Samsung लिखा हुआ, बहुंचे ज़्यादा प्यारा सा डिजाइन इसका भी है, डिजाइन में 10 और 10 दोनों है, जैसे आप इसे इन हैंट फिल करो गया इंदम ही प्रि क्योंकि आप स्क्रीन पर लिखने वाले हो, या read करने वाले हो, या know taking करने वाले हो, या drawing करने वाले हो, iPad here में आपको दो screen size मिल जाता है, जो मेरे पास है, 11 inch है और एक आता है 30 inch वाला, तकी निंच थोड़ा हो जाता है मेरे लिए इसलिए मैं हमें सा 11 इंच ही प्रफर करता हूँ और Samsung वाले में आपको 12.4 इंच स्क्रीन साइज में जाता है आप देख सकते हो कितना लाज है अलाव अगर आप इसे साइज बे साइज कंपेल करो गाना तो देखो कुछ इतना आपका Samsung वाले में क्यों है अगर बात करें 11 इंच में राइट आप कर सकते हो मुझे तो कहीं भी कोई प्रॉल्म नहीं हुआ था अब स्क्रीन साइज देखी रहे हैं तो हैंलिंग पोजिशन बात कर लेते हैं अब आप बोलोगे हैंलिंग पोजिशन क्या होता है जैसे कि मा पकर करके लिख रहे हो या फिर ड्रॉइंग कर रहे हो वह बहुत जादा मैटर करता है एक इसा लगएगा आपको प्यारा सव नोटगूप पकरके लिख रहे हो है या बहुत ही लजर टेक्स्बूक आपने बहुत ही नेक्स लेबर डिवाईस आपके हाथ में पित अगर आप ऐसे करके नोट mi लेते हो आपको तो वहाँ प्रॉबलम हो सकता है है इतना बातों ही है नोनों का वेट भी चेक कर लेते हैं अज से पहले मैं बस ऐसे करके वेट करता था कि वहाईस आपक बास एक नेक्स़ लेबल डूल है उसटूल के हाप से इन Nejवरों गाएग इसे हम रखते हैं तो कितना weight आता है 502 grams Apple do claim करता है कि 462 grams है बट यहां तो 500 plus grams है इसका मतलब है कि फोरा तो उपर नीशे होता है अब ऐसा क्यों हो रहा है पता है हो सकता है कि मैंने इस पर टेंपर लगाया है that's why weight increase हो गया हो इसका भी temper glass लगावा है इस करण से weight है तो weight में कहीं भी कोई problem नहीं है दोनों का weight एकदम ही सही है अब आप सोच दो कि मैं weight का बात कर ही क्यों रहा हूँ क्योंकि बहुत ही essential होता है weight अगर आप एक student हो या फिर artist हो तो आप काफी long time तर यह से hold करके लिखने वाले हो इतना weight आ रहा है तो वहीं पर Samsung का weight जो है फोर है heavy है आपको heavy लगेगा ही क्योंकि इसका weight थोरा से जादा है क्योंकि screen size बढ़ा है तो weight भी obvious से जादा ही होगा अब बात कर देते हैं इन दोनों आपको 600 nits का brightness मिलता है 100 nits का difference है तो कि काफी है मतलब ऐसा या ना इसका screen size बढ़ा है मानता हूं but iPad का brightness हमेशा से कम लगता है मुझे मेरे पास iPad pro है जिससे recording हो रहा है उसका भी brightness कम लगता है मुझे आपडोर में मुझे draw करने में बहुत ही प्रॉब्लम होता है पता नहीं भाई एक कुछ 1,000 nits से 1,800 nits 2,000 nits राओ ना कोई लाता ही नहीं नहीं समझ में नहीं आ रहा है इतने सारे range of tablets मैं देख चुका हूं किसी में भी आपको 1800 nits राओ नहीं मिलता है फोन में तो यह डाल देते हैं अब बात कर लेते हैं इन दोनों टैब्लेस का refresh rate रेफ्रेश रेट बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है बोलो क्यों क्यों कि जैसे ही आप इसे यूज करोगे तो रेफ्रेश रेट से इने यूज करते हो आइपेड में आपको 60Hz का refresh rate मिलता है वहीं Samsung में आपको 90Hz का मिलता है अब आप तो चुछ रहोगे 90Hz तो ज़्यादा हो गया 60Hz से बद बिल्कुल भी नहीं आप यहां पे गड़त हो बात ऐसा है ना यह straight out of the box और 5 साल बाद इसका 60Hz बराबर चलेगा और वहीं पे Samsung वाले का ना दो-4 मैना आपको 90Hz भी आपको फील होने लगेगा लगी लगी जी यहां यह मेरा प्रसंट यूज हो सकता है आपको डिफर लगे बस मुझे तो यह लगा है मैं जन्मीनली आपको बता रहा हूं Samsung वाला जो है ना काफी हैं करता है बलब मैं इसे यूज कर रहा हूं around 4 months 4 months तो हो गया हो तो क्यूं क्यों स्मूठ लगेगा इसका रिफर से 60 होने के बाद भी इतना सही है वहीं पर 90 होने के बाद भी विकार है अब बात कर लेते हैं USB का वैसे तो दोनों में USB जो है टाइप CV देखने को मिलता है इन दोनों में USB की भी काफी डिफरेंस है iPad Air M2 में आपको USB 3.0 मिलता है 2.2 में क्या बता है काफी slow rate of data transfer होता है दोस्तों क्या ही बता है इतना slow slow transfer हो गाना वहीं पर iPad Air में क्या काफी ज्यादा fast data transfer आपको मिल जाता है मतलब आपका workflow काफी speed हो जाएगा अगर आप iPad के साथ जाते हो तो अब workflow का बात कर ही रहे है तो chipset का भी बात कर लेते है Apple वाले में आपको next level chipset मिल जाता है मतलब वही chipset है जो मेरे iPad Pro में है M2 M2 एक इतना पाफ हो chipset है आप समझते हो Apple के laptop Macbook में भी M2 chip ही लगा गा है वसी same chip आपको इस device में मिल रहा है इसके कारें इस device next level बन जाता है आप इस पर next level editing कर सकते हो gaming कर सकते हो note taking कर सकते हो drawing कर सकते हो हर एक application smoothly work करेगा कहीं भी problem नहीं होगा अंधी other है Samsung वाले में क्या issue है इसका chipset है Exynos 3080 processor अलब Exynos जो है मेरे expectation के recording नहीं उतरा अलब क्या बताएं काफी जादा hang होता है अगर आप पे कर रहो मैंने इसे around 2400 में purchase किया था इस अगर एडिटिंग नहीं कर पाओ गेमिंग नहीं कर पाओ तो मतलब वर्टिट है क्या student तो आप इसे purchase कर सकते हो उसमें problem नहीं होगा कुंकि इसमें आपको रैकिंग experience अच्छ तो विल्कुल भी नहीं है हाँ note taking कर सकते हो उसमें problem नहीं होगा पर यह simultaneous बहुत सारे app अगर आप open कर देते हो ना इसका हवा निकल जाना है मैं बहुत जादा hang हो जागा फिर अब बात करते हैं इन दोनों टैबलेस का battery का battery due matter करता है जब आप note taking करते हो या फिर drawing करते हो या पिंटर्टेन्में करते हो तो battery तो सब्सक्र जादा matter करता है न एपल वाले में यहां पे बहुत पीछे रह गया है मितलब इसमें आपको 7600 mAh का battery देखने को मिलता है और वही नूटिस किया है कि Samsung का battery काफी जल्दी डिगरी रहता है अब कुछ comments में आएंगे कि भाई यह तो Apple lover है Apple का इबला बला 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 बोल रहा है मैं क्यों ना बोले है जब Apple अच्छा है तो बोलने में क्या बुराई है जब मैं इसे यूज कर रहा हूं मैं daily देख रहा हू क्यों मैं जूट बोल लूगी Samsung जादा बेटर है जब वह है ली नहीं तो मैं जूटा च्यूं बनूँ आपी बता दो ना अब आप comment में फिरसे मुझे बोलो कोई बात नहीं है मैं सुन लूगा जो fact है वो fact है मैं fact कि आपको बताने आया हूँ अब बात पर लेते हैं storage का मतल आपको यहां पर memory card मिल जाता है भाई अब आप अगर आप student हो या artist हो तो दोनों में तो pencil ही ना matter करने वाला है iPad Air M2 में क्या issue है आपको अलग से 11.00 का purchase करना होगा pencil इसमें आपको support मिल जाता है Apple Pencil Pro और USB-C type वाला pencil और वहीं पर Samsung में एक यह benefit है इसमें S Pen Free मिलता है अलग क्या ही बता है यह इतना अच्छा pen है मतलब जब आप इससे note taking करोगे इतना अच्छा note taking होता है कि आप ऐसा note taking pen से करते हो वैसा तो similar experience आपको मिल जाना है और वहीं पर आप Apple वाली से लिखो गया ना थोड़ासा पता है मेरा personal experience है थोड़ासा problem होता है तो थोड़ा ही ज्यादा होता है रग लो क्यों है ऐसा ना मुझे लगता है मैं glass पे लिख रहा हूं जब भी मैं इससे लिखता हूं तो म पीसे ऐसे magnetically attached हो जाता है ऐसे करके आप attach कर लो और यह charge भी नहीं होता है कभी इसमे charge का pop-up story नहीं होता है और वहीं पर Apple pencil में क्या आपको charge करना होगा बार बार और इसमें भी charging issue में यह आता है ना भाई मैंने काफी जादे reviews भी देखे हैं या check out किया है मैंने तो उसमें क् अगर आप इसे हमेशा charge में लगाते हो ना तो इसका battery life decrease होते जाता है और वहीं पर S Pen में आपको charging issue ही नहीं है अब अराम से लगा लो यहां पे ऐसे रख सकते हो पीछे भी लख सकते हो अराम से work कर जाएगा कहीं problem नहीं है उपर से free of cost में जाता है box में देखने को और Apple pencil इसका जो प्रेंसिल का ड्रॉइंग है यह इतना अच्छा इंटिगेटर किया हुआ है software के साथ कि आपको इतना नेक्स लेवल ड्रॉइंग आप इस पर कर सकते हो आप जितना भी मैंने डिटल आट चेकाउट कर रहे हूं न वह सारा मैंने अपल प्रेंसिल से ही बनाया है मैं लिलिश्टण का बना सकते हो लिराट। कोली सर का बनाया हुआ है शक्रीन पर श कर सकते हो भाई उसक्रीया दिखा दो या । या सारी वीडियो पर आप्लोग किया थे अचिक पर फ्रेंस बोलते हैं ह। यह रायटइंग पर्पर्बस के लिए मैं रिवार लिए dispenser के साथ जा सकते हो, वहाँ आपको प्रॉलम नहीं होने वाला है. अब बात कर लेते हैं इन दोनों टैबलेट के प्राइस का, भाई, प्राइस तो बहुत जादा मैंटब करता है, जब भी आप एक टैबलेट प्रचेस करने जा रहे हो, आपको मिल जाता है 600 रुपीज में, कभी तभी सेल में 55 में मिलेगा, और वहीं पर संशंग ये प्लस तो भाई, डैनेमिक प्राइस केलता है, ऐसा है या यह आप ले सकते हो 22 में भी और 43 में भी, जब आप ले सकते हो 22 में, तो बहुत सारी सेल आते हैं, आप या चैनल सब्सक्राइब कर लो, या टेक वाला कर लो, मैं अब्डेश रहता हूं, तो कहीं में फालब नहीं होगा, आप अराम चाहिए वालत, उठा लेना, अगर आपको राइटिंग पर्पश के लिए चाहिए, आपका बजट टाइट है, तो आप संसंग के साथ जाना, और अगर आपका बजट अच्छा है, तो आप आप आइपड के साथ जाना, अब बा एक से दो साल, मतलब क्या बताएं, भाई, एक से दो साल मैस बता रहा हूँ ये, उससे मीचे ही रख लो याद, क्योंकि इतना जादा है हैं होगा, कि आपको मन करेगा, उठाके फेक दे, उपस स्क्रीन साइज इतना बाया है, कि आपको लगए है कि भाई, स्क्रीन साइज पता चलता है, इसका इसकी चाहिए छोटा है, तो मैने हो जाता है, किसे पर्चेस करना चाहिए, आइपाइड या पर सामसंग, तो अगर आप एक स्टुडेंट हो, तो आप सामसंग के साथ जाना, गो लो क्योंकि इसका प्राइस भी कम है, आप इस पर रैकिंग अच्छा सामसंग भी ले लो, कोई बात नहीं है, अब आइटर के साथ जाना, क्योंकि इसमें आपको next level software experience में जाता है, जैसे कि Procreate, Procreate तो मतलब, ओ, ओ, क्या बता है, इतना अच्छा अच्छा द्रॉइंग कर सकते हो, इवन ऐसा बात है, Procreate से आप फोटो सॉप होता है, उस इनर आर्टिस्त हो, तो सामसंग के साथ जो, वहाँ पे भी आप गलत नहीं हो गया, आप अराम से इस पे भी ट्रॉव कर सकते हो, उसके बाद आप स्विच करोगे तो iPad Air में चला जाना, कैसा लगा आपको ये वीडियो, कमेंट सेक्शन में बताओ, और उप सारा प्यार भी प्रोडक्स और आप जो भी दिमांड करोगे ना, उदर मैं उदर कर दूँँगा वीडियो का तेंसर मतलो दोस्तों, ऐसे क्या दिखाते रहो और मिलते हम फिर नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच पर वाचिंग वीडियो और दू सब्स्राइब